कभी देखा नहीं है, पर इतनी तेज धूप है, आप लोगों को भूप प्यास लग रहे ही होगी, आप लोग अंदर चल कर कुछ खा लीजे महिला की बात सुन, पहले एक गुजुर्द ने उससे पूछा, क्या तुम्हारे पती घर पर है? वो तो इस वक्त कर गए है, तो हम आपके घर नहीं आ सकते हैं, शाम को जब महिला के पती काम से घर लोटे, तो उसने पूरी बात अपने पती को बताई, सारी बात सुनने के बाद, पती ने तीनों बुजुर्गों को शाम के खाने का निमंतरन देने को कहा, पती के कहे अनुस महिला एक बार फिर उस पेड के पास पहुंचे, और उसने उन बुजुर्गों को खाने का निमंतरन दिया, महिला की बात सुन, बीच में बैठे बुजुर्ग बोले, शुक्रिया बेटी, पर हम तीनों एक सार किसी के भी घर नहीं जाते, पर ऐसा क्यूंग, देखो बेटी ये जो मेरी बाई और बैठे हैं, इनका नाम दौलत है, और जो मेरी दाई और बैठे हैं, इनका नाम सफलता और मेरा नाम प्यार है, जैसा कि मैंने तुम से कहा था, कि हम तीनों एक सार किसी के घर नहीं जाते, अब ये तुम पर निर्भर करता है, कि हम तीनों में से, तु किसे अपने घर ले जाना चाहती हो बुजुर्ग की बात सुन महिला सोच में पड़ गई उसके लिए निर्नाय करपाना थुड़ा मुश्किल हो गया उसने सोचा क्यों न अपने पती की मदद ली जाए वो भीतर गई और उसने अपने पती को सारी बात बताई पत्नी की बात सुनने के बात पती बोले मुझे लगता है हमें दौलत को अपने घर ले आना चाहिए क्योंकि उसके आते ही हम माला माल हो जाएंगे नहीं नहीं मुझे तो लगता है कि हमें सफलता को ले आना चाहिए क्योंकि उसकी आते ही हम जिंदगी में वो सब हासिल कर पाएंगे जिसकी हमें इच्छा है तभी पास ही ले बैठी इनकी दस साल की बेटी बोल पड़ी ममा ममा पर मुझे लगता है कि हमें उस प्यार नाम वारे दादाजी को घर बुलाना चाहिए ताकि हमारा घर खुशियों से भर जाएं बेटी की बात पती पत्ती को जच गए और उन्होंने आंगन में जाकर प्यार नाम के बुज़ुर्ग से घर के अंदर आने का आग रह किया प्यार नाम वाले बुज़ुर्ग आगे बढ़े पर ये क्या इनके पीछे पीछे दौलर्ग और सफलता नाम के बुज़ुर्ग भी घर की योड़ चल पड़े ये देख मेला को आश्यर हुआ और उसने बुज़ुर्ग से पूछा पर आपने तो कहा था कि आप में से सिर्फ एक ही घर के अंदर आ सकता है अब आप पीनो बेटी मैंने बिल्कुल सही कहा था अगर तुमने दौलर्ग या सफलता में से किसी एक को चुना होता तो बाकी दो घर के बाहर ही रह जाते पर क्योंकि तुमने प्यार को चुना है सो जहां प्यार रहता है वहाँ दौलर और सफलता तो खुद बखुद चली आती है